पर जोमेटो को लेकर अब पर्टिकुलरली जो है ब्रोकरिजिस का रुजहान जो है काफी पॉस्टिव साइट पर आता हुआ दिख रहा है क्योंकि आपने देखा कि लास्ट वी की 23 अगस्त जो थी वो वन बंद की मेंडिटरी जो लॉक इन पिरिड होती है एंकर निविश्क के लिए वो खतम हुई थी और उसके बाद आपने स्टॉप में देखा कि भारे मुनाफव सूली का एक्सपीरियंस जो है आता हुआ नजर आया अब देखे कुल 146 अंकर निविश्कों से इन्होंने लगभग 42 करोर रुपे जुटाए थे और उस देन अगर आप इसके पहल होता हुआ देखा और अभी आप देखें तो 5% की दमदार तीजी है तो कि अभी स्पेसिफिकली अगर आप देखें तो काफी सारे ब्लोकरिजी साउसे जो है पॉस्टिव होते हुए दिजर आ रहे हैं जिसमें सबसे पहला है गोल्मेंट सैक्स जहाँ पर इन्होंने निश 220 रुपे प्रतिशेर के लक्षे जो है जो मैटों में ये सुझाते विए नजर आ रहे हैं क्योंकि इनका ये मानना है कि जो अन्य कंपनिया है मार्केट में उसके मुकाबले ये अभी भी काफी reasonably valued है इनके पारेमिटर्स के हिसाब से और साथ ही मौगन स्टैनले ने भी equal weight की रेटिंग दी है और 140 रुपे के लक्षे अभी भी भी जा रहे हैं मौजुदा मार्केट प्राइस आपको 131 रुपे का देखेगा तो सबसे पहले टागेट तो लगता है कि मौगन स्टैनले का चीव हो जाएगा झाल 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 झाल झाल